नमस्कार दोस्तो ध्यान मार्क में मैं मम्ता आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ और उमीद करती हूँ कि आपको आज का ये वीडियो जरूर पसंद आएगा और अगर आपको पसंद आता है तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राब करना ना भूलें साथी बेल आइकन भी दब के पिछले कुछ दिनों के अनुभव आप सब के साथ साजा करना चाहती थी क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ध्यान को एक हवा बना रखा है बहुत मुस्किल काम उसको समझने लगते हैं लोग कि ये तो बहुत मुस्किल है हमसे नहीं हो पाएगा कई लोगों को लगता है क कि अभी हमारी उम्र नहीं है कि हम इस रूट पर इस पार पर चलें तो उन लोगों के लिए ही मैंने ये वीडियो आज का बनाया है ऐसा कुछ भी नहीं है ध्यान को आप जितना मुस्किल बना लेंगे वही वाली बात है कि कोई काम है हम अपने थौट प्रोसेस से ही उसको असान ये मुस्किल बना लेते हैं किसी चीज़ को अगर हम समझेंगे ही मुस्किल तो हम आदा आर महीं माल लेते हैं दूसरी बात अभी एक वेबसाइट पर मैं कुछ आर्टिकल्स पढ़ रही थी मेडिटेशन की उपर ही तो वहाँ पे एक 30 वर्स ये युवक ने एक प्र जन ने जो की बड़े विदवान भी में भी समझे जाते होंगे क्योंकि उनकी जो प्रोफाइल मैंने देखी थी तो काफी उनके फॉलवर्स थे उन्होंने उनको उत्तर दिया था कि आप अपने समय की बरबादी ना करें और खाएं पीएं घुमें फिरें और मोच करें मु पर जो पथ भठकाने वाले लोग होते हैं अपने आपको जो बहुत ज्यानी समझने वाले कुछ लोग होते हैं कोई तरक नहीं है उनके आधार कोई आधार नहीं कोई तरक नहीं है दोस्तों सबसे पहले तो आपको मैं बताना चाहूंगी कि भगवान शिव ने माता को 112 ज्यान की ध्यान की विधियां बताई है जिसको संकलित किया गया है जो हमारा ग्रंथ है विज्ञान भहरव तंत्र आप इस ग्रंथ के नाम के स्टार्टिंग में ही विज्ञान लगा हुआ है आपको पता होगा हर किसी को पता होता है साइंस में जो भी फैक्टर्स लगते है जो भी उसमें तत्थे होते हैं वो निराधार नहीं होते हैं अगर सूरज जिस दिसा से निकलता है तो वो उसी दिसा से निकलता है अगर सेव या किसी बॉल किसी गैंद को आप उपर की तरफ फैकोगे तो gravity जो है उसे अपनी ओर खींचेगी ही खींचेगी वो हवा में और हम carbon dioxide तो ये विग्यान है, ये science है, fact है, ये बिल्कुल accurate होते हैं, उसी तरीके से ध्यान की जो accuracy है, वो 100% होती है, उसको हम change नहीं कर सकते, तो ऐसा कोई हवा हवाई बातों में आप भरोसा ना करें, और कोई उम्रे ऐसी नहीं होती है, कहीं नहीं लिखा हुआ, कि इस उम् और अध्यातम के मार्क पर बढ़ रहे हैं, वो मौज नहीं कर सकते, मैं तो ये कहूँगी कि उनके बराबर मौज यह कोई नहीं होता, क्योंकि जो अध्यातम की रास्ते पर चल रहे हैं, वो कहते हैं, कल्युक्के वल नाम अधारा, सुमीरी सुमीरी नर उत्रे ही पाख